Hello everyone, this is Priyanka Kuumar and welcome once again to my channel. आज बात करने वाली हूँ उन लोगों के बारे में जो birth number 2 के हैं, यानी कि बॉर्न हुए हैं किसी भी मंथ में सेकेंड, इलेवेंथ, ट्वेंटिएथ या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को। आपके लिए ये साल 2024 का कैसा होने वाला है इसके बारे में बताऊंगी। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि एंड में मैं देती हूँ हेल्पफुल टिप्स जिसे कि फॉलो करके आप अपने लाइफ में पॉजिटिविटी को पा सकते हैं। यदि आप मुझसे न्यूमरोलॉजी कंसल्टेशन चाहते हैं तो मेरे वेबसाइट नंबर वर्क्स डॉट कॉम के थ्रू या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू आप मुझसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। और यदि आप न्यूमरोलॉजी के बारे में और भी ज़्यादा जानना चाहते हैं कि हर नंबर आपके लिए कैसे काम करता है, तो आप मेरी book the numerology answer book 105 questions and their answers खरीद सकते हैं अमेजॉन से, फ्लिपकार्ट से या अपने आसपास के बुक स्टोर से भी। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने व्यूज़, अपने विचार, अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। यदि आप नंबर 2 के हैं, यानी कि बॉर्न हुए हैं सेकंड, इलेवन, ट्वेंटिएथ या ट्वेंटी नाइन्थ को, आपका रोलिंग प्लैनेट मून होता है जो कि आपको बहुत ज़्यादा इमोशनल बनाता है। ये साल जो है ये सैटर्न का साल है। ये साल आपके लिए मिक्स्ड रिजल्ट लेकर आया है। इस साल आप बहुत ज़्यादा इमोशनल फील करेंगे, बहुत ज़्यादा एंजाइटी होगी आपको, आपके मूड स्विंग्स होंगे, आपके वो कम्युनिकेशन में भी रिफ्लेक्ट करेगा, आपके बिहेवियर में रिफ्लेक्ट करेगा। आप हो सकता है कभी बहुत ज़्यादा डाउन फील करें, हो सकता है आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करें, कभी-कभी हो सकता है आप कोई काम करना नहीं चाहें, आप प्रोक्रेस्टिनेट करें चीज़ों को, लेकिन ये साल है प्रैक्टिकल होने का, इमोशनल नहीं होने का। तो इसीलिए वहाँ पे आपको वर्क करना है, वहाँ पे आपको अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है। ये साल है काम करने का, मेहनत करने का, लेजी नहीं होने का। वहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है कि आपको अपनी लाइफ में एक डिसिप्लिन को फॉलो करना है। ये साल जैसा मैंने कहा कि मिक्स्ड रिजल्ट लेकर आया है, तो वही आपके पुराने काम होते हुए नजर आएंगे इस साल। ये साल आपके लिए फाइनेंशियली अच्छा है। यदि आप स्पेशली क्रिएटिव फील्ड में हैं, मीडिया फील्ड में हैं, एजुकेशन एंड रिसर्च फील्ड में हैं, यदि आप ऑकल्ट बिजनेस से जुड़े हुए हैं तो ये साल आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। आपको शेयर मार्केट में पैसे इस बार नहीं लगाने हैं, किसी को उधार नहीं देना है। इस बार आपको ध्यान रखना है कि money saved is money earned. आप किसी भी लीगल इश्यूज में भी आप फंस सकते हैं इस साल, तो आपको, अ, बहुत ही ईमानदारी के साथ इस साल अपना काम करना है। यदि मैं आपके रिलेशनशिप के बारे में बात करूं तो थोड़े सा टर्बुलेंस हो सकता है आपके रिलेशनशिप में, स्पेशली जो रिलेशनशिप आपके लिए वर्क नहीं कर रहा है, आपके लिए टॉक्सिक है, स्ट्रेसफुल है, वो रिलेशनशिप टूटते हुए नजर आएंगे। लेकिन जो लोग आपके साथ खड़े हैं वो आपके साथ खड़े रहेंगे। जो ऑनेस्ट रिलेशनशिप होते हैं वो आपके साथ हमेशा रहेंगे। लेकिन जो मैं टूटने वाले रिलेशनशिप की बात कर रही हूँ, हो सकता है वो दोस्ती का रिश्ता हो, हो सकता है वो आपके आपका प्रोफेशनल रिलेशनशिप हो या हो सकता है आपका पर्सनल रिलेशनशिप भी हो, किसी रिलेटिव के साथ भी हो, तो कोई भी रिलेशनशिप में जहाँ की एक फसाड रहता है, जहाँ की ओरिजिनलिटी नहीं रहती है, जहाँ की ट्रू इमोशंस नहीं रहते हैं, वो रिलेशनशिप्स टूटते हुए नजर आएंगे। आप कभी थोड़े से दुखी हो सकते हैं, लेकिन जैसा कि आपका जो प्लैनेट है, रूलिंग प्लैनेट मून, हमेशा घटता बढ़ता रहता है, तो वैसे ही आप भी यदि कभी डाउन होंगे तो आप फुल मून की तरह शाइन भी करेंगे इस साल। यदि मैं आपके हेल्थ से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बात करूं तो जैसा मैंने पहले भी कहा कि एंजाइटी की प्रॉब्लम हो सकती है, आ, उसके अलावा स्टमक से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं, डायबिटीज़ से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं और पैर में कुछ चोट वगैरह लग सकती है या पैर से रिलेटेड कोई भी इश्यूज हो सकते हैं। यदि कुछ हेल्पफुल टिप्स की बात करूं तो इस साल आपके मूड स्विंग्स होने वाले हैं, आप थोड़ा सा एंजाइटी फील करने वाले हैं, तो इसीलिए अपने मेंटल वेलबींग के लिए आपके लिए मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है। आप मेडिटेशन कीजिए, उसके साथ ही साथ आप अपने साथ कुछ वक्त बिताइए ताकि अपने मन को आप शांत कर पाए और किसी भी आर्ग्यूमेंट से, किसी भी लड़ाई झगड़े से आप अपने आप को दूर रखें, क्योंकि हो सकता है कि कुछ वर्बल स्पैट हो जाए, कुछ आपके कम्युनिकेशन की वजह से कुछ चीज़ें बिगड़ जाएं, तो इसीलिए आप अपने आप को किसी भी ऐसी चीज़ों से दूर रखिए। आप नेचर के साथ अपना वक्त बिताइए। आप थोड़ा सा रात के वक्त यदि आप मून गेजिंग करते हैं या आप ऐसे चंद्रमा को देखकर थोड़ा सा अपना वक्त बिताते हैं, अपने साथ वक्त बिताते हैं, वो भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, आपको शांत रखेगा। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट टिप है कि आप यदि सिल्वर ग्लास में पानी पी सकते हैं, यदि आपके पास है तो आप यदि सिल्वर ग्लास में पानी पीते हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट टिप है कि इस साल आपको अपने लाइफ में डिसिप्लिन को लाना है। जैसा मैंने कहा कि आपके अंदर वो चीज़ों को छोड़ने का एक लेजीनेस आएगा, लेकिन ये साल है आपको हार्ड वर्क करने का, तो इसीलिए आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, अपने लाइफ में एक डिसिप्लिन को फॉलो कीजिए। इस साल किसी भी तरीके का बिचिंग या दूसरे को क्रिटिसाइज करना, ऐसी चीज़ों से अपने आप को दूर रखिए। अपने घर के इस डायरेक्शन को साफ सुथरा रखिए और आपका जो लकी कलर है, जो लाइट ब्लू है, वाइट है, क्रीम है, सिल्वर कलर है, इस साल मैं कहूँगी कि वायलेट कलर या जो मोव के जो शेड्स होते हैं वो कलर या येलो शेड आपके लिए बहुत ही लकी होगा। आपको भी अवॉइड करना है ब्लैक कलर को किसी भी इंपॉर्टेंट ओकेजन पे स्पेशली। तो ये कुछ बातें थी कि birth number 2 के लिए ये साल कैसा होने वाला है। I hope कि आपके लिए ये साल बहुत सारी खुशियां लेकर आए, बहुत सारा सक्सेस लेकर आए, आप हेल्थ वाइज बहुत अच्छे रहें, आप जो भी डिजायर करते हैं वो सारे डिजायर्स आपके फुलफिल हों। तो इसी उम्मीद के साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी और आपको बताऊंगी birth number 3 के लिए 2024 कैसा होने वाला है। Till then take very good care of yourself and thank you for watching.